हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT zone में। SSC के लिए मंडे से हमारा एक प्लान चल रहा है। उस प्लान के तहत हम लोग थ्योरी तो कवर कर ही रहे हैं। थ्योरी का प्लान आपको ऑलरेडी मिल गया है कि कौन से दिन कौन टॉपिक हमें कवर करना है। साथ में साथ साथ में हम क्या करेंगे, दो टॉपिक का क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करेंगे। जो टॉपिक हम लोग करेंगे ना, उसी टॉपिक से हम प्रीवियस ईयर करेंगे कि क्या हमारे थ्योरी से सॉल्व हो पा रहा है, और कोई एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा आएगा तो उसका हम अलग कुछ लिख लेंगे उसी नोट्स में, हमारे थ्योरी वाले नोट्स में ही एक्स्ट्रा लिख लेंगे। जैसे मान लो हमने crown से किया तो crown से कुछ चीज़ें मान लो एक क्वेश्चन नहीं हो रहा है दस में से, तो उसको हम साइड में लिख लेंगे वहीं पे, तो हमारा इससे एक इंक्लूसिव नोट्स भी बनता तैयार हो जाएगा। बुक में ही आप लिख लेना, क्योंकि बुक से अगर कर रहे हो तो आप Lucent से कर रहे हो Lucent के साइड में लिख लेना, कहीं से कर रहे हो साइड में लिख लो ना सेम चैप्टर में। तो हिस्ट्री का तो हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री ऑलमोस्ट एंड होने वाला है, तो पॉलिटी क्योंकि हमारा प्लान में दो चीज़ डेली हम लोग कर रहे हैं, मॉडर्न हिस्ट्री और उसके बाद पॉलिटी। तो पॉलिटी भी हम स्टार्ट करें, और पहला चैप्टर है पॉलिटी में कॉन्स्टिट्यूशन वाला चैप्टर। तो अगर आपको ये ज्वाइन करना है प्लान तो आप इस नंबर पे मैसेज कर देना, nine five eight two zero six two four eight five. Extra information, सिर्फ इसमें क्वेश्चन आंसर नहीं करेंगे, काफ़ी ज़्यादा इसमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन करा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, which of the following is not a federal feature of the constitution. तो सबसे पहले वो एक वर्ड याद रखना कि फेडरलिज्म हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी लिखा नहीं है। ये ऐसा क्वेश्चन एक बार पूछा हुआ था कि क्या फेडरलिज्म हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी बार आया हुआ है, तो एक बार भी नहीं हुआ है। तो कौन से फेडरल फीचर्स नहीं है संविधान में? फेडरल फीचर का मतलब होता है काम बटा हुआ है सेंटर में और स्टेट में काम बटा हुआ है, सबके अपन अपने सब्जेक्ट बटे हुए हैं। पहला डुअल गवर्नमेंट, ये बिल्कुल फीचर है फेडरल गवर्नमेंट का। पावर डिवीजन, ये भी फेडरल गवर्नमेंट का। All India service, written constitution, आपको बताना है इनमें से कौन सा फेडरल फीचर है। All India service written constitution, लेकिन ऑल इंडिया सर्विस फीचर्स नहीं है, ऑल इंडिया सर्विस फीचर्स नहीं है। क्लियर? तो एक बारी मैं और बता दे रहा हूँ कि कौन-कौन से फीचर्स हैं। सबसे पहले फेडरल गवर्नमेंट के कौन-कौन से फीचर है, dual government, power division, written constitution, constitution का सुप्रीमेसी, कॉन्स्टिट्यूशन रिजिड हो, जुडिशियरी इंडिपेंडेंट हो, बाई कैमरलिज्म हो, ये सब फेडरल फीचर्स है। लेकिन कुछ यूनिटरी फीचर भी है, like flexibility of constitution, constitution जो है फ्लेक्सिबल है। उसके बाद single citizenship, single constitution, strong centre, appointment of judiciary, governor का अपॉइंटमेंट, और साथ के साथ ऑल इंडिया सर्विसेज। ये सब कौन सा फीचर है? ये सब फेडरल फीचर्स नहीं है, क्योंकि सेंटर ने चुना है ना, और यूपीएससी चुनती है, और वो आके कहाँ पे जॉब करते हैं, स्टेट में जॉब करते हैं। तो ये, ये थोड़ा सा यूनिटरी फीचर्स हो गया ना, फेडरल फीचर नहीं हुआ ना। चलिए, अब क्योंकि इंडिया में दोनों टाइप के फीचर्स हैं, फेडरल फीचर भी है, यूनिटरी फीचर है, इसीलिए इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को क्वासी फेडरल बोल रहे थे। अब क्वेश्चन होता है क्वासी फेडरल कौन बोल रहे थे, उनका नाम क्या है? उनका नाम है केसी वेरे, ठीक है ना, केसी वियर, ठीक है, केसी वियर। तो ये नाम आप याद रख सकते हो। और कुछ लोग के बारे में और याद रख सकते हो, कुछ लोगों में नहीं बोला है, जैसे मान लो पूछ सकता है आराम से। पहला एक मॉरिस जोन्स करके है, मॉरिस जोन्स, उन्होंने बोला था बार्गेनिंग, बार्गेनिंग फेडरलिज्म, ठीक है, मॉरिस जोन्स। उसके बाद है बी आर अंबेडकर ने बोला था कि our constitution would be both unitary and well as well as federal according to the requirement of time and circumstances, कि भाई जब ज़रूरत पड़ेगी, जैसी जैसी सर्कमस्टांसेस आएंगी उस तरह से भारत अपने कॉन्स्टिट्यूशन को मोल्ड कर सकता है। उसके बाद एक है आइवर जेनिंग, आइवर जेनिंग तीन ही लोग का आता है। बी आर अंबेडकर मोल्ड कर सकता है, एम जोन्स, मॉरिस जोन्स का है बार्गेनिंग फेडरलिज्म, के सी वेयर वेरे का यही दिया गया, एक जेनिंग का है। इन्होंने बोला कि far too large and therefore far too rigid, ठीक है ना। और इससे होगा क्या, अगर ऐसा होगा बहुत ज़्यादा, अम, मतलब इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में इन्होंने बोला कि बहुत लार्ज है और इसलिए काफ़ी ज़्यादा रिजिड है, ठीक है ना। और ये इसलिए हुआ कि हिस्ट्री में कुछ ऐसा हुआ था, तो बस ये ना वर्ड याद रख लेना, तीन चार लोगों की बातें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे बताया गया कि with reference to constituent assembly इसमें से कौन सा स्टेटमेंट आपको सही है, correct. Constituent assembly ratified India's membership of Commonwealth in May 1947। पहला स्टेटमेंट है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने क्या किया कि न, मतलब कि मई 1947 में रेटिफाई किया कॉमन सेल, कॉमनवेल्थ की मेंबरशिप। चलो इसमें अगर आपको नहीं कंफर्म हो आगे बढ़ते हैं। The constituent assembly adopted the national anthem in January, ये करेक्ट है क्योंकि ऐसा 24 जनवरी को हुआ था, ठीक है ना, national anthem. Second, the constituent assembly adopted the national song, नहीं, नेशनल सॉन्ग भी सेम दिन 24 जनवरी को हुआ था, तो ये गलत है। Constituent assembly adopted national flag आपको पहले करना था भाई, आज़ादी से पहले, तो ये जुलाई में किया गया, जुलाई 1947 में। तो सिर्फ और सिर्फ ये बी स्टेटमेंट करेक्ट है, बाकी सब गलत है।
ठीक है ना। अब एक बारी मैं बता दे रहा हूँ कि कब क्या हुआ था। सबसे पहले नेशनल फ्लैग को हमने अडॉप्ट किया 22 जुलाई को, 22 जुलाई। और नेशनल एंथम, नेशनल सॉन्ग, ये सब हम किस दिन किए? 24 जनवरी को। नेशनल एंथम हम सबको पता है, नेशनल सॉन्ग हम सबको पता है। उसके बाद इंडिया का जो मेंबरशिप था ना कंस्टिट्यूएंट कॉमनवेल्थ में, ये मई 1947 को, मई 1949 को हमने अडॉप्ट किया, मई 1949 में। और कंस्टिट्यूएंट असेंबली बनी किस प्लान के तहत थी? Cabinet mission plan. Clear. और पहली बार मीटिंग कब हुई? नाइन्थ दिसंबर। लोग नवंबर में कंफ्यूज हो जाते हैं, नाइन्थ दिसंबर 1946। शुरुआत में जो प्रेसिडेंट बनाए गए थे सच्चिदानंद सिन्हा बनाए गए थे। एक्चुअली मैं लिखित इसलिए रहा हूँ कि मेरा पेन टैब अभी पता नहीं कुछ इशू आ गया है, इसलिए लिख नहीं पा रहा हूँ, हाथ से बता रहा हूँ, लिख लेना आप लोग जो आपको इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट लगे, इसलिए मैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ही आपको बता रहा हूँ। अब देखिए, how many female members were part of constituent assembly that frame the constitution बनाया गया। आपको बताना है मेंबर कितनी थी वुमेन, ये थी टोटल पंद्रह वुमेन, ठीक है, सिर्फ पंद्रह वुमेन थी। और पंद्रह वुमेन में से आपको नाम याद नहीं रखना है, मैं एक दो का नाम, सरोजिनी नायडू जी, नायडू जी थी, विजया लक्ष्मी पंडित, मालती चौधरी, लीला रॉय, कमला चौधरी, एनी मैस्करेन, पूर्णिमा बनर्जी, रेणुका राय, सुचेता कृपलानी ये भी थी इम्पोर्टेंट। उसके बाद दुर्गा भाई देशमुख, ये आपको लगेगा मेल मेंबर है लेकिन नहीं, राजकुमारी अमृत कौर, हंसा मेहता, बेगम एजाज रसूल, ये सब कुछ मेंबर थी। पंद्रह मेंबर याद रख लेना। Who was the chairman, ध्यान देना, chairman of house committee. House committee जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली की थी उसके चेयरमैन कौन थे? हाउस कमेटी के चेयरमैन थे हाउस कमेटी, ये थे पट्टाभी सीतारमैया, पट्टाभी पट्टाभी सीतारमैया। इनका नाम आपको याद होगा कब किस इवेंट से रिलेटेड इनका नाम आता है। ये गांधी जी के कैंडिडेट थे, गांधी एंड नॉमिनी थे। कब? जब 1939 में कांग्रेस सेशन हो रहा था ना त्रिपुरी में, तो उस समय आपको पता है 1938 में तो सुभाष चंद्र बोस ऑलरेडी बन चुके थे। तो 1939 में गांधी जी की तरफ से ये लड़ रहे थे, लेकिन हार हुई इनकी। तो उसके बाद सुभाष चंद्र बोस बनने वाले थे, तो उसमें हुआ कुछ ऐसा, तो आ, कुछ भी इवेंट हुआ, मान लो इवेंट हुआ, तो सुभाष चंद्र बोस जी ने रिजाइन कर दिया। फिर उन्होंने अपना एक नया पार्टी बनाया जिसको हम फॉरवर्ड ब्लॉक बोलते हैं। और उसके बाद जो राजेंद्र प्रसाद बने थे त्रिपुरी के प्रेसिडेंट।
तो अब यहाँ पे कुछ और कमेटी के हम मेंबर बताते हैं, हेड बताते हैं। जैसे के एम मुंशी है ऑर्डर ऑफ बिजनेस कमेटी के, ऑर्डर ऑफ बिजनेस कमेटी के। उसके बाद एक और क्वेश्चन आता है बहुत बार, अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर का, ये है क्रेडेंशियल कमेटी। अगला क्वेश्चन ये आएगा credential committee. Which of the following words does not precede the word republic in the preamble? तो इसमें कौन सा वर्ड है? देखो, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign है, सोशलिस्ट है, डेमोक्रेटिक है, फिर रिपब्लिक आता है, फिर इंडिया आता है। तो फेडरल वर्ड मैंने बताया था भाई, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा ही नहीं हुआ है, फेडरल वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा ही नहीं हुआ है। चलिए उसके बाद ये हमने बता दिया अलादी कृष्ण स्वामी जी के बारे में मैंने बता दिया, ये क्रेडेंशियल कमेटी के मेंबर थे, हेड थे। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने रिकॉग्नाइज किया by section dash of the India Independence Act. Constituent Assembly was recognized by, Constituent Assembly was recognized by which, recognized by which section of the Constitution, uh, which section of the Indian Indian Independence Act 1947? ये सेक्शन एट वन में था, सेक्शन एट वन में था कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में एस्टैब्लिश की जाएगी वगैरह सब, ठीक है ना। और एक और चीज़, इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट जो है ना, ये किस प्लान के बेस पे बना था? Mountbatten plan. Mountbatten plan को हम थर्ड जून प्लान भी बोलते हैं, ये भी बात याद रखना आप लोग। G V Mavalankar, Mavalankar was a chairman of dash of the Constituent Assembly of India. किस कमेटी के चेयरमैन थे जी वी मावलंकर? ये चेयरमैन थे कमेटी ऑन द फंक्शन के, कमेटी ऑन द फंक्शन, कार्यों पर जो समिति थी ना उसके चेयरमैन थे। बाकी जो जो बहुत बेसिक है या जो जो बिल्कुल आसान है, जैसे यूनियन पावर, यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन और state committee, Jawaharlal Nehru, union power, union constitution और स्टेट कमेटी, इसके थे जवाहरलाल नेहरू। उसके बाद उसके बाद आ जाती है advisory committee on fundamental right, ये पटेल साहब थे। एक प्रोविंशियल कमेटी थी, उसमें भी प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, इसके भी पटेल साहब थे। और राजेंद्र प्रसाद कई थे, एक तो फाइनेंस स्टाफ कमेटी, जो मेजर कमेटी थी ना, मैं मेजर का पहले बताता हूँ। मेजर में वो दो मेन, एक स्टीयरिंग कमेटी और एक है रूल्स ऑफ प्रोसीजर कमेटी था, इसके भी राजेंद्र प्रसाद जी थे। और उसके बाद नेशनल फ्लैग वाले कमेटी पे राजेंद्र प्रसाद जी थे। उसके बाद advisory committee on fundamental right पे पटेल साहब थे। Function of the constituent assembly ये तो मैंने बता ही दिया, जी वी मावलंकर। जो minority and tribal and excluded area वाला ग्रुप था उसके वल्लभ भाई पटेल थे।
प्रोसीजर बना तो मैंने बता ही दिया। उसके बाद special committee to examine the draft constitution, ये के इसके अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर थे। ड्राफ्टिंग तो हमने देख ही लिया, बी आर अंबेडकर साहब। Excluded and partially excluded area sub committee A V Thakkar. Finance and staff Rajendra Prasad. उसके अलावा जे बी कृपलानी थे फंडामेंटल राइट सब कमेटी के। हाउस कमेटी के वी पट्टारवि सीतारामैया देख लिया। माइनॉरिटी सब कमेटी के एच सी मुखर्जी। और north eastern tribal frontier tribal area वाले थे ना, उसके थे गोपीनाथ साहब। बाकी ऑर्डर ऑफ बिजनेस के के एम मुंशी जी। तो ये सारा हमने एक बारी कर लिया। आपको अगर नोट्स बनाना है तो बना लेना। What when was tenth session of constituent assembly held? दसवां सेशन संविधान सभा का कब हुआ? पहले देख लीजिए, टोटल सेशन ग्यारह हुए थे, उसमें से दसवां यानी हम बोल सकते हैं लास्ट जो मेन काम का सेशन था, उसके बाद एक सेशन तो बस चौबीस से छब्बीस नवंबर के बीच हुआ साइन वगैरह करने के लिए। और एक बारी फिर लास्ट में मिले चौबीस जनवरी को, वो, वो उसको हम सेशन में गिनते ही नहीं है क्योंकि काम सारा हो गया था। तो जो छः से सत्रह अक्टूबर 1949 को मिले उसको हम बोलते हैं दसवां सेशन। फिर ग्यारहवां सेशन मिले थे चौबीस से छब्बीस नवंबर के बीच, सिर्फ साइन वाइन करने के लिए। क्लियर ना? और एक और चीज़, सबसे अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के आइडिया को किन्होंने प्रपोज किया 1934 में एम एन रॉय ने। और सबसे पहले सेशन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बैठी कब? नाइन्थ दिसंबर 1946 को। प्लान था कैबिनेट प्लान, मिशन प्लान के तहत। और टोटल टाइम कितना लगा ये पता है, टोटल पैसा कितना खर्च हुआ ये नहीं ज़रूरी है। और कॉन्स्टिट्यूशन डे हम लोग किस दिन मनाते हैं? 26 नवंबर 1949 को। Who among the following become part of Constituent Assembly from Madras constituency? Madras constituency से कौन आते थे ये आपको बताना है। देखो मद्रास कंस्टिट्यूएंसी से आते थे अम्मू स्वामीनाथन, अम्मू स्वामीनाथन आते थे इसमें से मद्रास कंस्टिट्यूएंसी से, इतना याद रख लेना बस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ड्राफ्टिंग कमेटी में टोटल सात मेंबर थे। ड्राफ्टिंग कमेटी में टोटल कितने मेंबर थे? सात मेंबर थे। हेड कौन थे? और एक चीज़ और, हेड ड्राफ्टिंग कमेटी बनी कब थी? ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त 1947 को। और मेंबर थे Alladi Krishna Swami Iyer, N Gopal Swami, B R Ambedkar, उसके बाद K M Munshi, Mohammad Saadulla, B L Mitter और के पी खैतान।
ये इंपॉर्टेंट है कि कॉन्स्टिट्यूशन को पहली बार हैंड रिटन किसने लिखा था, हाथ से लिखा गया था, वो किन्होंने लिखा था? प्रेम बिहारी नरेन साहब, प्रेम बिहारी नरेन राय जादा, प्रेम बिहारी नरेन राय जादा, इन्होंने अपने हाथ से लिखा था पहली बार। क्लियर ना? कॉन्स्टिट्यूशन हॉल में 335, 95 आर्टिकल और ठीक। चौदहवां क्वेश्चन है कि पहली मीटिंग कब हुआ? नाइन्थ दिसंबर 1946 को हुआ। What is the minimum age prescribe by the constitution of India for appointment? चाहे देखो गवर्नर हो या प्रेसिडेंट हो या वाइस प्रेसिडेंट हो, तीनों का एज क्या है? 35 होना चाहिए। उसके अलावा स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल और राज्यसभा इसका 30, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और, अ, पार-, अ, लोकसभा 25, उसके लोअर लेवल वाले इलेक्शन के लिए 21, वोटिंग के लिए 18। The Constitution of India adopted many institutional detail and procedure. ये कहाँ से लिया था? बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशनल डिटेल्स ये किस एक्ट से लिया था? ऐसा बोला जाता है ना कि जो हमारा 3/4 कॉन्स्टिट्यूशन है वो तो हमने बस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया था, 3/4 ऑफ इंटायर संविधान। चलिए, which of the following act introduce federal feature, federal feature and provincial autonomy in the legislature? मतलब किस एक्ट ने ये ऐसा किया था कि फेडरल फीचर भी लाएँगे, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी भी लाएँगे, and made provision for the distribution of legislative power between centre and province. ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। The total membership of the constituent assembly was 389। उसमें से कितने डायरेक्टली प्रिंसली स्टेट से आए थे, कितने प्रिंसली स्टेट से आए थे ये आपको बताना है। टोटल तो 389 था, टोटल 399 थे, 389 शुरुआत में, उसमें से दो सौ बिरानवे तो प्रोविंस से आए थे, 93 आए थे प्रिंसली स्टेट से, और 4 आए थे जो चीफ कमिश्नर प्रोविंस था ना, जैसे दिल्ली, अजमेर, मरवारा, कुर्ग और ब्रिटिश बलूचिस्तान, ये 4 वहाँ से आए थे। तो टोटल हो गए 389। तो ये 93 की बात करते हैं, D option is correct. The members of constituent assembly signed the constitution of India. ये इन्होंने साइन किस दिन किया? मतलब देखो बन के तैयार कब हो गया था? बन के तैयार तो हो गया था नवंबर, 26 नवंबर 1949 को ही, और साइन उन्होंने किया 24 जनवरी 1950 को। बी करेक्ट आंसर है। In which of the following year did the Indian National Congress made a demand for Constituent Assembly? 1935 में एम एन रॉय, एम थर्टी फोर में एम एन रॉय ने। Dash help in presenting a set of rules and principle on which all the people of the country can agree on the basis for the way which they want to the country to be governed. ये बेसिक है संविधान, constitution. In 1946 who among the following was made the interim, मतलब दो दिन के लिए प्रेसिडेंट बने थे, ये थे सच्चिदानंद सिन्हा, और उसके बाद फिर बन गए राजेंद्र प्रसाद। ये 9 से 11 नवंबर, 11 नवंबर के खुद बन गए, दो दिन के लिए बने थे, 9-10 के लिए। चेयरमैन ऑफ ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन बने थे? B R Ambedkar, drafting committee के चेयरमैन। कॉन्स्टिट्यूएंट, कॉन्स्टिट्यूशन डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? 26 नवंबर को। चेयरमैन ऑफ ड्राफ्टिंग कमेटी हो गया। Who described the preamble of the Indian Constitution as a political horoscope of the Constitution, यानी बिल्कुल ये हॉरोस्कोप है। ये के एम मुंशी ने बोला था, कन्हैयालाल मनीलाल मानिकलाल मुंशी ने, यानी के एम मुंशी, हम लोग के एम मुंशी, के एम मुंशी याद करते हैं। और प्रियम्बल को, प्रियम्बल आया कब था, किस दिन लागू, किस दिन इसको दिखाया गया था? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इस ड्राफ्ट को मूव किया था और बाद में इसको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने अडॉप्ट कर लिया था कि हाँ इसी हिसाब से हम अपना संविधान बनाएँगे। और इसको बेसिक स्ट्रक्चर के पार्ट में ऐड किया गया था। ये बेसिक स्ट्रक्चर है, मतलब बेसिक स्ट्रक्चर, बेसिक स्ट्रक्चर में क्या होता है, अमेंडमेंट नहीं आता है। बेसिक स्ट्रक्चर किसने लाया था? केशवानंद भारती किसने, केशवानंद भारती के इसमें लाया गया था, ठीक है ना। तो ये जो प्रियम्बल है वो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट नहीं है, याद रखिए, क्योंकि इसमें अमेंडमेंट हुआ है। कब अमेंडमेंट हुआ है? Forty second constitutional amendment act 1976। और इसमें तीन, अ, वर्ड ऐड किए गए, सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी। और देखो पहले वर्ड था ना सॉवरन और उसके बाद सीधा डेमोक्रेटिक था, तो अब हो गया सॉवरन, सोशलिस्ट, सेकुलर। तो आप इवन इसका वो भी याद करो, रैंकिंग किसके बाद कौन वर्ड आता है। और यूनिटी ऑफ द नेशन था पहले, तो अब आ गया है unity and integrity of the nation. तो ये तीन वर्ड ऐड किया गया 1976 में। फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का इलेक्शन कब हुआ? 1946 में।
In which year did Motilal Nehru ने 1928 में नेहरू रिपोर्ट दिया था, आप सबको पता है। इसमें फंडामेंटल राइट की भी बात की थी। Which of the following not a feature of Indian federal system, कौन सा फेडरल सिस्टम का फीचर्स नहीं है? आपको सीधा सीधा पता चल रहा है कि जो भी पावर को इकट्ठा करने का कोशिश कर रहा है ना, तो उसमें फेडरल सिस्टम काम नहीं करेगा। सबसे पहले पावर डिवाइड ठीक है, सिंगल टीयर गवर्नमेंट यही तो नहीं चाहिए भाई, थ्री टीयर गवर्नमेंट चाहिए। Written constitution, independent judiciary, judiciary independent होगी, जुडिशियरी सेंटर के अंदर नहीं होनी चाहिए, नहीं तो सेंटर की बात ही मानी जाएगी। तो सी करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। Idea of liberty, equality, fraternity, ये कहाँ कहाँ से आया है, किस सरकार कहाँ किस देश से हमने कॉपी किया है, ये आपको बताना है। तो जब बॉरोड वाला फीचर हम बताते हैं तो आपको काफ़ी चीज़ मैं याद करवा देता हूँ। लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी ये फ्रेंच से लिया गया है। मैंने कनाडा को याद किया है, कनाडा थोड़ा सेंटर को स्ट्रॉन्ग करना चाहता है। सेंटर को स्ट्रॉन्ग किस किस एक्ट से होगा, चाहे आप गवर्नर को अपॉइंट करो या सेंटर को थोड़ा ज़्यादा पावर दे दो, आप जो रेजिड्यूरी पावर होता है उससे भी सेंटर को स्ट्रॉन्ग करते हो। तो ये सब सारा चीज़ कहाँ से आएगा, कहाँ से आएगा बताइए, कनाडा से आएगा। ऑस्ट्रेलिया क्या करता है, हमेशा जोड़ने का कोशिश करता है, जोड़ने का। तो लाइक कि ट्रेड वगैरह में जो टैरिफ लगाती जाती है एक दूसरे स्टेट में, वो नहीं लगना चाहिए। ये सब फ्री फ्री ट्रेड वगैरह बात को प्रमोट करने वाले। उसके बाद जो ज्वाइंट सीटिंग भी होगा, ज्वाइंट सीटिंग भी आ, ये भी ऑस्ट्रेलिया से आया गया, ठीक है ना। जर्मनी से तो हमने इमरजेंसी के समय फंडामेंटल राइट ख़त्म हो जाता वो वाली बात की। कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर कौन बने थे, बी एन राय। इसमें से कौन सा संवैधानिक बॉडी नहीं है, तो जो संविधान के द्वारा बनाया गया नहीं, नीति आयोग, ये ना संवैधानिक बॉडी, ये सीधा बनाया गया है, इसको एग्जीक्यूटिव बॉडी बोलते हैं। Which of the following adjective is not part of the preamble? भाई यहाँ पे टॉलरेंट वर्ड कहाँ पे है, कहीं नहीं है। हाउ मेनी मेंबर्स देयर, देखो ये सिंपल रिपीटिंग क्वेश्चन है, रिपीटेड, ये भी मैंने बताया था। प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी के पटेल साहब थे। Which type of constitution India में सिंगल सिंगल सिटीजनशिप है? एडॉप्ट, देखो सिंपल अगर आप प्रियम्बल ही पढ़ो ना तो लास्ट में लिखा होता है कि twenty six nine twenty six November nineteen forty nine को इनैक्ट, एडॉप्ट और हेयर बाई मतलब लागू किया गया। तो ये twenty six November nineteen forty nine. Nineteen sixty seven में which of the following language was included in the list of state language of the institution Indian constitution of India, किस शब्द को ऐड किया गया था? ये शब्द है सिंधी शब्द को ऐड किया गया था twenty six constitutional amendment act nineteen forty seven. अभी टोटल बाईस लैंग्वेज है, याद रखिएगा। सबसे लास्ट में कौन सा चार ऐड किया गया, चार भाषा ये ऐड किया गया Seventy first constitutional amendment act 1992 में चार कौन कौन? कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, एक और वर्ड था, ठीक है, इंग्लिश वर्ड नहीं है इस ट्वेल्थ मतलब ट्वेंटी टू लैंग्वेज में, याद रखिएगा। फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हम सबको पता है B R Ambedkar. Who among the following member not a part of the constituent assembly, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करने में अहम रोल था, ये थे Mahatma Gandhi. As per the constitution of India, देखो पंचायत में वैसे तीन लेवल होता है, किसने बोला है तीन लेवल की बात करें? बलवंत राय मेहता कमेटी ने। लेकिन उसमें एक चीज़ लिखा हुआ है कि जिस स्टेट का पॉपुलेशन इस पर्टिकुलर से कम होगा वहाँ पे थ्री बीच वाले लेयर की जरूरत नहीं, सिर्फ पहला और थर्ड लेयर होगा। ये था बीस lakh population. D correct statement हो जाए। पहले हेल्थ मिनिस्टर कौन थे? पहले हेल्थ मिनिस्टर कौन थे? राजकुमारी अमृत कौर। ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की भी पार्ट थी, याद रखिएगा। और इन्होंने को फाउंड किया था all India women conference. Even ये पार्टिसिपेट की थी दांडी मार्च में भी, 1930 में जो दांडी मार्च हुआ था। और फर्स्ट हेल्थ मिनिस्टर थे, मतलब शुरुआत में प्राइम मिनिस्टर कैबिनेट के हेल्थ मिनिस्टर थे, बाद में हेल्थ मिनिस्टर बने, ठीक है ना। और फर्स्ट एशियन प्रेसिडेंट थी वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की 1950 में। और बहुत इम्पॉर्टेंट रोल था इनका एम्स को इस्टेब्लिश करने में, और इन्होंने पहला पहली प्रेसिडेंट बनी थी उसकी। और रेड क्रॉस के भी चेयरपर्सन रही है, तो बहुत ज़्यादा काम किया हेल्थ के सेक्टर में इन्होंने, ठीक है। और inaugural session of the Supreme Court, ये जो पहला सेशन था सुप्रीम कोर्ट का वो कब शुरू हुआ ये बताना। जो इनागुरल सेशन था ना सुप्रीम कोर्ट का, वो कब शुरू हुआ? देखो ये था 28 जनवरी 1950 को, 28 जनवरी 1950, कुछ डेट वाले क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और आपको कैसा लगा ये वीडियो आप बताना ज़रूरी कम, ज़रूर कमेंट सेक्शन, कमेंट सेक्शन में। और ये आपको कोर्स ज्वाइन करना है जिसमें सब कुछ मिल रहा है, इवन कंप्यूटर मॉड्यूल भी मिल रहा है, तो इस नंबर पर मैसेज कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में नंबर है। Thank you, thank you so much.